A news update sponsored by ProSkill Hub. Get your dream job. Address Ground floor, John Tower, College Chauraha, Rewa.
नमस्कार, स्वागत है आपका Vindhya टाइम्स में। मैं हूं आपके साथ स्वाति। रीवा जिले के क्योंटी जलप्रपात में लाश मिलने के बाद हड़कंप मच गया। पुलिस का कहना है कि दो दिन पूर्व क्योंटी गांव के कुछ मछुआरे कुंड के नीचे मछली मारने गए थे। वहां अज्ञात लाश देख गढ़ पुलिस और लालगांव चौकी को सूचना दी। जानकारी के बाद पहुंची पुलिस ग्रामीणों की मदद से जंगल के रास्ते नीचे उतरी। इसके बाद शव को ऊपर लेकर आई। गंगेव सीएचसी की मोर्चरी में शव को रखा गया है। दूसरे दिन गुमशुदगी के आधार पर मृतक की शिनाख्त हुई, तब पीएम व पंचनामा कराया गया है। मृतक के परिजनों ने दावा किया है कि पत्नी से प्रताड़ित होकर पति ने सुसाइड किया है। वहीं दूसरी तरफ ससुराल पक्ष पर हत्या का आरोप लगाया गया है। अब पुलिस को पीएम रिपोर्ट का इंतजार है, जिसके बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी। लालगांव चौकी पुलिस का कहना है कि मृतक की शिनाख्त प्रदीप केवट पुत्र गोविंद प्रसाद केवट उम्र 24 वर्ष थाना नईगढ़ी जिला मऊगंज के रूप में की गई है। पूछताछ में पता चला है कि मृतक प्रदीप केवट अठारह सितंबर को घर से बताकर सिरमौर क्षेत्र के दुलहरा स्थित अपने ससुराल के लिए निकला था। वह चार दिन यानी 22 सितंबर तक दुलहरा में ही रुका रहा। ससुराल में ठहरे युवक ने रात में मां से बात की। उसने प्रताड़ना का जिक्र किया। कहा कि ससुर शिवराज केवट, पत्नी और सास ने उसके साथ जमकर मारपीट की है। इतना कहकर फोन काट दिया। दूसरे दिन 23 सितंबर को मां ने संपर्क किया, पर उसका फोन बंद जा रहा था। अनहोनी की आशंका को लेकर परिजनों ने खोजबीन शुरू कर दी, पर चार दिनों तक कहीं पता नहीं चला। लगा शायद लौट आए। जलप्रपात के नीचे मछली मारने गए युवक ने 27 सितंबर की दोपहर एक लाश देखी। पुलिस मछुआरों के बताए अनुसार 500 फीट गहरे कुंड में उतरी। शव को लाने में रात हो गई, तब शव को मोर्चरी में रखवाया गया। दूसरे दिन 28 सितंबर को पीएम कराया गया है। इधर लालगांव पुलिस ने प्रताड़ना से मौत के संबंध में जांच शुरू कर दी है। कहा है कि यदि सास, ससुर और पत्नी इसमें लिप्त पाए गए तो उनके ऊपर प्रकरण दर्ज होगा और कड़ी से कड़ी कार्यवाही भी की जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद।
A news update sponsored by ProSkill Hub. Get your dream job. Address Ground floor, John Tower, College Chauraha, Rewa.